हेलो बच्चों, welcome to amazing platform of Physics Wallah. मैं हूं अवंतिका, आपकी इंग्लिश मेंटोर, और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सिल्वर बाय वॉल्टर डेलामेयर। ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग पोयम है ये। और उसके पहले लास्ट सेशन का recap, the past in the present. The past in the present story है, स्टोरी uh, नहीं बोल सकते, इंसिडेंस है, ठीक है, जो हर घर में होता है, हर दिन होता है। ओके, माँ और बेटे का कॉन्वर्सेशन है ये। आप कितने भी पीछे जाओ, okay, generation to generation conversation same ही है, सिर्फ थोड़े बहुत चेंजेस हो गए हैं, टेक्नोलॉजी वाइज डेवलपमेंट हुई है, उसकी वजह से थोड़े बहुत चेंजेस है, नहीं तो माँ का हर बेटे को या फिर अपने बच्चे को स्टैंडर्ड रिप्लाई रहता है। ऐसी ये स्टोरी है, बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है ये। ओके, और अब देखते हैं आज की poem silver. Slowly silently now the moon walks the night in her silver shoon. यहाँ पे देखो पोयम नाइट को डिस्क्राइब करती है, ठीक है, सिल्वर मतलब मून लाइट को डिस्क्राइब करती है। ओके, विलेज में आप, आप अगर लोग गए होंगे, ठीक है, गांव में आप, आपने विजिट किया होगा तो आप लोगों ने देखा होगा कि रात को नज़ारा जो होता है वो सिल्वर ही होता है, चांदी के रंग का होता है। ठीक है, म्हणजेच काय, जर तुम्ही मून लाईटमध्ये कधी वॉक घेतली असेल किंवा साईट सीइंग केला असेल, ठीक आहे, तर काय असणार आहे, तुम्हाला सगळीकडंच एकदम छान असं सिल्वरी सगळं दिसणार. This way and that way she peers and sees silver fruit upon silver trees. यहाँ पे देखो सिल्वर फ्रूट्स भी है, सिल्वर ट्रीज भी है। Okay, one by one the casements catch her beams beneath the silvery thatch. आप लोगों ने देखा होगा अगर मून लाइट जब आती है, ठीक है, रात को, तो वो क्या होती है, केसमेंट्स मतलब क्या है कि विंडो जो होती है वो डोर की तरह ओपन होती है। केसमेंट्स मतलब विंडो जो होती है वो डोर की तरह ओपन होती है, तो उसमें से जो लाइट आती है, मून रेज आते हैं, ठीक है, बहुत ही सुंदर नज़ारा होता है और वो सिल्वर ही दिखते हैं। Okay, her beams beneath the silvery thatch. Thatch मतलब क्या है, रूफ है, ठीक है, जो प्लांट मटेरियल से बनाया गया होता है, जैसे कि स्ट्रॉ, और उसको क्या करते हैं, घर छत बनाते हैं उसका। ओके, तो उसके नीचे से जो बीम आती है, ठीक है, वो भी क्या होती है, सिल्वर ही होती है। Couched in his kennel like a log with paws of silver sleeps the dog. तो अगर आप लोगों ने देखा होगा कुत्ते का जो घर होता है उसको कैनल बोलते हैं, ठीक है, तो वहां पे जब डॉग्स सोते हैं तो कैसे दिखते हैं, फिर उनके पॉज कैसे दिखने लगेंगे, सिल्वर ही दिखने लगेंगे। From their shadowy couch the white breasts peep of doves in silver feathered sleep.
अगर आप लोगों ने देखा होगा रात को कबूतर, कबूतर की जोड़ी होती है, वो कहाँ सोती है? काउत में, ठीक है। काउत मतलब क्या है? शेल्टर होता है मैमल्स के लिए, ठीक है, स्पेशली पीजन्स के लिए। तो वो कैसे दिखता है? डव्स या फिर पीजन्स आप लोगों ने देखा होगा रात को कैसे दिखेंगे? ऑफकोर्स सिल्वरी ही दिखेंगे। और harvest mouse goes scampering by. Scampering मतलब क्या है? टू रन क्विकली। अगर आप लोगों ने देखा होगा छोटे बच्चे, छोटे एनिमल्स जो होते हैं बहुत तेजी से जाते हैं, पास हुए तो भी हम लोगों को पता नहीं चलता, इतनी फटक से वो निकल जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे चूहा जो है वो क्या है, इतने फटक से जा रहा है with silver claws and silver eye. तो अंधेरे में भी वो लाइट की वजह से क्या हो रहा है, उसकी आँखें क्या दिख रही है, सिल्वर ही दिख रही है। And moveless fish in the water gleam. तो फिश जो होते हैं, अगर आप लोगों ने देखा होगा एक पॉइंट पे क्या होते हैं कि स्टेबल रहते हैं, मतलब कुछ हालचाल नहीं करते, ठीक है। तो वो भी क्या हो रहा है, पानी में शाइन कर रहा है। ग्लीम मतलब क्या है, shining. By silver reeds in a silver stream. तो जो पानी है रात को भी, अ, चमकता है, ठीक है, सफेद लगेगा, सिल्वर ही लगेगा बेसिकली, ओके। और सिल्वर रीड्स मतलब क्या है, grass like plants that grows in और नियर वाटर। जो आप लोगों ने देखा होगा, अगर आप लोग, अ, नदी किनारे गए होंगे गाँव में, या फिर पानी जहाँ पे होता है, वाटर रिसोर्स जहाँ पे होता है, वहाँ पे अगर आप लोग गए होंगे, लेक होता है, तो आप लोगों ने देखा होगा कि जो साइड में या फिर उसके आसपास जो होता है या फिर पानी में होता है, ठीक है, ग्रास लाइक, अ, प्लांट्स ग्रो होते हैं, तो उनको क्या बोला जाता है, रीड्स बोला जाता है, जो कि पोएट को अंधेरे में, मतलब मून लाइट में क्या लग रहे हैं, सिल्वरी। तो ये पोयम है सिल्वर, ओके, जो हम लोगों को magical effects of silvery moonlight बताती है, ठीक है। गांव में ये सारा नज़ारा जो है बहुत ही क्लियर दिखता है, बहुत ही सुंदर दिखता है। Okay, now will come to the appreciation. Appreciation आप लोगों को पता है कि आप लोगों को पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करने ही करने हैं। उसमें से सबसे पहला पॉइंट होता है टाइटल, जो आप लोगों को बुक में दिया गया है वैसे ही आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे भी लिखना है। ओके, पोएट का नाम सेम थिंग, स्पेलिंग मिस्टेक्स मत करो, थोड़े बहुत डिफिकल्ट नेम्स हैं, ठीक है, लेकिन वो आप लोगों को याद रखने हैं। मैंने आप लोगों को हमेशा बताया है कि पोएट के नाम जो है वो सही से लिखो, स्पेलिंग मिस्टेक्स मत करो, ठीक है। राइम स्कीम यहाँ पे है A A B B C C, okay, D D E E F F G G, okay. Figure of speech throughout use की गई है, पर्सोनिफिकेशन।
थीम या फिर सेंट्रल आइडिया क्या है? The poet describes about the magical effects of silvery moonlight. जो मैजिकल इफेक्ट्स है, मतलब सारा कुछ क्या दिखता है, सिल्वरी दिखता है मूनलाइट में। ये सारी चीज़ें पोएट ने बहुत ही सुंदर तरीके से पोएम में डिस्क्राइब की। ओके, तो ये थी आज की पोएम। अगर आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम हो तो आप लोग ज़रूर पूछो। Okay, and for homework what you are going to do is you are going to read the poem. ठीक है, सॉरी बाय मिस्टेक मैंने लिख दिया रीड द लेसन, लेकिन आप लोगों को क्या करनी है, रीड द पोएम। ओके, और एप्रिसिएशन बहुत सही तरीके से लिखो, स्पेलिंग मिस्टेक्स मत करो। पोएट के नाम जो है हमेशा याद रखो, ठीक है, वहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक्स मत करो। फिगर्स ऑफ स्पीच आप लोगों को मैंने बताया है कि अगर दो तीन फिगर ऑफ स्पीच है, अगर आप एक भी लिखते हो वो भी सही होता है, आप लोगों के मार्क्स कट नहीं होते। लेकिन हर चीज़ में आप लोगों को स्पेलिंग मिस्टेक, ग्रामेटिकल मिस्टेक दोनों चीज़ें अवॉइड करनी है। ओके, तो ये था आज का सेशन, मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए bye everyone, take care and thank you.